इन दिनों बॉलिवूड में करोड़ पती फिल्मों की खूब धूम मची है। दुनिया की वो 10 फिल्में जिनके कमाई का रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ पाया है। मावल स्टूडियो की फिल्म ब्लैक पैंथर बॉक्स ओफिस पर जबरदस्त कमाई कर रही है। फिल्म ने महज 5 दिनों के अंदर दुनिया भर में लगभग 3,000 करोड रुपे की कमाई कर ली है। जिस रफ्तार से फिल्म कमाई कर रही है उसे देखते वे लगता है कि जल्द ही ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। लेकिन देखना दिल्चस्ट ये होगा कि क्या ये फिल्म दुनिया की उन 10 फिल्मों का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी जो सबसे ज्यादा कमाई करने वाली है। आपको बता दे कि डिरेक्टर जेम्स कैमराउन के फिल्म अवतार पिछले आठ साल से दुनिया की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी हुई है। 18 दिसंबर 2009 को रिलीज हुई ये फिल्म 1997 की सूपर हिट फिल्म टाइटेनिक का रिकॉर्ड तोड़ चुकी है जो अब भी दुनिया की दूसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। आपको बदा दे कि अवतार का वर्ल्ड वाइट कलेक्शन 18,033 करोड रुपे हैं जबकि टाइटेनिक ने 14,304 करोड रुपे की कमाई की है। वही 2015 में आई फिल्म दफोर्स अवांकेस 13,335 करोड रुपे की कमाई कर चुकी है। इसके साथ ही जुरासिक वर्ल्ड का भी वर्ल्ड वाइट कलेक्शन 10,828 करोड रुपे हैं। 2012 में आई फिल्म दफ एवेंजर्स ने 9,842 रुपे की वर्ल्ड वाइट कमाई की है। साथ ही जाथ फ्यूरियस के कई सारे पार्टस आपने देखे हूंगे लेकिन फ्यूरियस 7 ने जबरदस्त कमाई की थी। और इस ने 9,583 करोड रुपे वर्ल्ड वाइट कमाएं। वही 2011 में आई फिल्म हैरी पॉर्टर एंड देखे थी हॉलोज के सेकेंड पार्ट ने वर्ल्ड वाइट 9,699 करोड रुपे की कमाई की है। 2005 में आई एवेंजर्स एज ओफ अल्ट्रॉन ने भी 9,121 करोड रुपे कमाई है। Star Wars The Last Jedi 2017 में रिलीज हुई थी जो अब तक 8,571 करोड रुपे वर्ल्ड वाइट कमा चुकी है। 2013 में आई फिल्म फ्रॉजन भी 8,253 करोड रुपे की कमाई कर चुकी है। अब देखना ये होगा कि Black Panther इन सारे रिकाडों को धस्त कर क्या नंबर वन पर पहुँच पाती है। VIRAL KIDA NEWS